चलिए खबर में आगे बढ़ते हैं कैसी खबर जिस पर सोचने पर आभिवश्च हो जाएंगे कि समाज किस ओर जा रहा है समस्तिपूर जले के उजियारपूर थाना उशेतर के लोहागीर पंचायत में एक दुकान के अंदर तिन बच्चों के हाथ पर बांद कर उसकी बेरहमी से पिटाई कर दी गई जिसका वीडियो भी सोचल मेडिया पर वाइरल हो गया वाइरल हो रहे है वीडियो के सम्मंद में बताया जा रहा है कि किरान दुकानदार ने चोरी के आरोप में गाउं के ही तीन बच्चों की बेरहमी से पिटाई कर दी ये तीनों बच्चे दुकान पर समान लेने गयते जहां कुछ रुपों की चोरी हुई थी जिसके बाद इदन माश्रुमों की दुकानदार ने बुरी तरह पिटाई कर दी आपको बता दें कि वाइरल वीडियो के दार पर डेस्पी दिनेश कुमार पांडिये ने कारवाई का आश्वासन दिया है पुरी घटना की जानकारी चाहेंगे आपसे की घटना सामने कैसे आई पुजियारपूर ठाना चेतर के लोहागीर की मामला है और परीजनों का तहना है कि मैंने बच्चे को पैसा देकर कुछ नावान खरिदने को उनके दुकान में बेजा था पर वहाँ जाने के बाद दुकानदार रंजन कुमार के राण पी का आरोप लगा कर बेरहमी से पिटाई की गई बच्चे की जी क्या अभी तक किसी की गिरफतारी जो दुकानदार है जो आरोपी दिख रहा है क्या उसकी गिरफतारी हो पाई है परीजन क्या कह रहे है परीजन क्या कुछ कह रहे है इस मामली पर जो बच्चों के परीजन है उनका क्या कहना है वो क्या मांग करें वो क्या आरोप लगा रहे है इलाज के लिए अस्पिताल ले जाए जार और परिजनों का कहना है कि मैंने तो बच्चे को सामाव लाने के लिए दुकानदार के पास भेजा था इससे ज्यादा परिजन कुछ भी बताने से असमर्थ है पपू तमाम जानकारीक शुक्रिया आपका आपको पता दे कि इस घटना के संबन में हमने पुलिस अधिकारियों से बातचित करने की कोशिश की लेकिन पुलिस अधिकारियों ने करनी काटनी चाहिए बात करने संकार कर दिया कोशिश करेंगे कि उन से इस संबन में बाचित की जाए और जो भी इस मामले में आरोपी हैं जो दोशी हैं उन पर कानून संबत कारवाई की जाए आपको बता दे कि एक खबर है समस्ति पूरी की जहां पर उजियार पुठाना शुत्रे के लोहा गिर पंचायत में एक दुका आज की सोच जारा है पर इनोंने हालाकि यह जरूर मांग की है कि इस दोशी दुकानदार को जल्द गिरफतार किया जाए